तो टूल किट बनाने में व्यस्त है और मोदी विरोध करते करते अब देश के विरोध पर आ गई है।
नहीं नहीं, कांग्रेस कांग्रेस देखो मैंने एक बार मजाक में लिखा था कि वो जो अभिनंदन वर्धमान है, वो हमारा एयर स्ट्राइक हुआ था, सर्जिकल स्ट्राइक वगैरह, तो उसके तो हवाई जहाज गिरा था और पाकिस्तान ने पकड़ा था, तो 24 घंटे में उसको छोड़ा था। तो मैंने मजाक में लिखा था कि भाई छोड़ा कर क्यों छोड़ा, तो पाकिस्तान इतना डरा क्यों, 24 घंटे में क्यों छोड़ दिया? तो जो बजवा है, बजवा है उसको उन्होंने बोल दिया इमरान खान ने उसको छोड़ दो, तो बजवा ने भी कहा क्यों छोड़ दे, तो बोला मोदी ने मुझे फोन करके बता दिया कि अगर वर्धमान को नहीं छोड़ोगे तो हम बॉर्डर के उस पर राहुल गांधी को भेज देंगे। ये अनगाइडेड मिसाइल है, वो कहाँ गिरेगा उसका पता नहीं। अगर 24 घंटे में राहुल अपना वर्धमान को नहीं छोड़ा तो हम यहाँ से राहुल गांधी को छोड़ देंगे पाकिस्तान। तो बजवा डर गए और उन्होंने डायरेक्टली वो बॉर्डर पर लाकर उसको छोड़ दिया, हवाला कर दिया। तो बोलने का मतलब ये है कि जो फंसे हुए आप 2002 से लेकर आज तक कितने टूल किट बनाए, मोदी मोदी को कितना बदनाम किया। उस वक्त तो, तो प्राइम मिनिस्टर नहीं थे, गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे, फिर भी आपने दुनिया भर में उनको बदनाम किया था, उनका वीसा तक रद्द कर दिया था ना, क्या हुआ? तो आज कई काय की नई टूल किट बना रहे और उस पर हम चर्चा भी क्यों करें? ऐसे कितने टूल किट हो गए, कितने टूल किट हो गए। आज उसको टूल किट बोलते, उसके पहले क्या बोलते थे? ये तो बदनामी पहले से चालू है ना। और देश के एक इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर का वीसा अगर कैंसिल हो जाता है तो भी भारत की ही बदनामी होती है, जिस पर भारत के किसी भी कोर्ट ने कोई गुनाहगार करके ठप्पा भी नहीं मारा है, उसको अगर वेस्टर्न कंट्रीज या यूएस उसका वीसा कैंसिल कर देती है तो देश का ही अपमान होता था। आज कहाँ का अपमान बोल रहे हो? ये क्या अपमान? वो अपने आप खुश हो जाते हैं कि देखो हमने बदनाम किया, इनको पूछता है कौन? और टाइम मैगजीन तो ग्रेट डिवाइडर करके चुनाव के पहले बोलेगा और दो महीने बाद मोदी जीत गए तो ग्रेट यूनिफायर भी लिखेगा। ऐसे बेशरम लोगों के बारे में, और उन्होंने बदनामी की तो उसमें क्या होता है? उससे मोदी बदनाम नहीं होते, बिल्कुल नहीं बदनाम।
बल्कि उससे तो उल्टा होता है, उससे तो जो लोग थोड़े बहुत यदि मोदी से अप्रसन्न भी थे तो वो भी राहुल गांधी को देखते ही मोदी के पीछे वापस खड़े हो गए।
और बिल्कुल बिल्कुल होते। आप आप देखिए कि जब मोदी प्राइम मिनिस्टर बने उस वक्त तो सब अरबी देश, मुस्लिम देश तो हमारे साथ नहीं थे, आज तो हमारे साथ आ गए। आज हमारे साथ है ना वो। यूएई हो, सऊदी अरेबिया हो, ये किसके साथ खड़े हो गए? तो बदनामी करके क्या होगा, करते रहे, कोई बात नहीं। इनको पता नहीं चल रहा है कि इनके हथियार की धार ही निकल गई है। इनके जिलेटिन या एटम बॉम्ब जो बनाते हैं वो तो दिवाली के पटाखे में से भी नहीं फूटते, फिर भी करते बैठे। तो राफेल के बारे में टूलकिट नहीं था। हाँ, लेकिन बड़े बुद्धिजीवी होते यशवंत सिन्हा, अरुण पुरी जैसे, हाँ वो फंस जाते। जैसे छोटे बच्चे के लिए हम पटाखे लाके देते और खुश हो जाते, तो हमारे यहाँ आंदोलनजीवी या बुद्धिजीवी जो है वो ऐसे पटाखे को खुश हो जाते हैं, एटम बॉम्ब लाया है राहुल गांधी ने, हमको एटम बॉम्ब दिया है, तो खुश हो जाते।
हम्म, हम्म।
तो ये बुद्धिजीवी बच्चे हो गए हो गए और राहुल गांधी उनके क्या बोलते पेरेंट बन गए। तो लाए और दस टूल किट लाए, मुझे नहीं लगता उससे कुछ फर्क पड़ने वाला। हाँ, लेकिन अपने आप में वो तो खुश हो जाएँगे, अपने आप में खुश हो जाते।
तो वो तो रोज ही करता है ना, रोज उसका ट्वीट देख लीजिए ना राहुल गांधी के।
अब बस वो वो
उसको कोई उसको कोई कितना भी आ, कर ले उसके कोई असर नहीं पड़ता। वो तो उसी जिसको कहते हैं कि वो कांग्रेस पार्टी को समाप्त करने की ओर पूरी तरह से अग्रसर है, उसने कमर कस ली है, जब तक बिल्कुल इसको नेस्त नाबूद करके और धूल धूसरित नहीं कर देगा तब तक नहीं मानेगा।
मैं मैंने कई उसका वचन पढ़ा है आइंस्टाइन का कि जो बुद्धिजीवी होते हैं, इंटेलेक्चुअल्स होते हैं, उनको उल्लू बनाना बिल्कुल आसान होता है।
हम्म।
कोई भी फुलिश आइडिया उनको पहले पसंद आता है। अनाड़ी होता है वो नहीं, अनाड़ी तो दस सवाल पूछेगा कि भाई ये क्या बोल रहा है तू, ऐसे कैसे हो सकता है, ये पूछेगा, ये पूछेगा। छोटा मेरे मेरी ब, ये नाती ने नौ महीने की है और परसों उन्होंने कॉकरोच देखा और वो पकड़ने निकली थी, तो डर उसके मन में हम डाल देते और उसको बुद्धिजीवी बना देते, नहीं तो वो तो कॉकरोच को डरता नहीं बच्चा।
हम्म।
तो बुद्धिजीवी का मतलब एक्वायर्ड नॉलेज होता है, और जब एक्वायर्ड नॉलेज तुम पर हावी हो जाता है तब आपका नेचुरल इंस्टिंक्ट होता है, सोचने का तरीका, वो हम आहिस्ता आहिस्ता कम कर जाते। मेरा ख्याल है इब्न खालदून नाम के हिस्टोरियन है चौदहवें शताब्दी के, तो उनका एक सेंटेंस मैंने कहीं पढ़ा था कि एजुकेशन और रूल ऑफ़ लॉ आदमी को नपुंसक बना देती है, इंसान को नपुंसक बना देती है। क्योंकि कानून जो है, कानून का राज जो है, वो बोलता है तू हथियार को ही रखता है, हथियार मत रखो, हम कानून है, हम तेरी हिफाजत करेंगे। और हमको कसाब भी मार जाता है तो कानून कुछ नहीं कर पाता।
बिल्कुल।
और हम भी कुछ नहीं कर पाते, कसाब मार जाता है तो। उसको बोलते हैं कानून का राज। और एजुकेशन, आपको मालूम है इंडोनेशिया में एक छोटा सा आइलैंड है, वहाँ जब सुनामी आई थी 2005 में, तो कुछ पाँच छह लाख लोग मरे थे इंडोनेशिया में, लेकिन वो एक ही आइलैंड है, उस पर एक भी एक भी इंसान मरा नहीं डूबकर। क्यों नहीं मरा? तो वो ऊंचाई के दिशा में भागकर निकल गए उस आइलैंड के लोग, क्योंकि उनके यहाँ कुछ रामलीला वगैरह ऐसा प्रोग्राम चलता है, उसमें सुनामी की कथाएँ आती है, तो उनकी वो नेचुरल इंस्टिंक्ट अभी भी ज़िंदा है। और एक बात बता दूँ, उसी वक्त वो तो सुनामी निकली इंडोनेशिया से, हमारे यहाँ तमिलनाडु वगैरह होकर अफ्रीका तक गई थी, केरल होकर, याद होगा आपको। तो उस वक्त मैंने इंडिया टुडे में एक स्टोरी पढ़ी थी, बढ़िया स्टोरी थी।
जी हाँ, जी हाँ।
तो तमिलनाडु में जो पालतू जानवर है, गाय है, भैंस है, बैल है, तो उन पर बाँध कर नहीं रखते, लेकिन चर्चेस जो है, चर्च में उनका जो तबेला होता है उधर बाँध कर रखते। तो वहाँ के एक फादर ने बोला कि सुनामी आने के पहले छह सात घंटे ये जानवर इतने इतने बेकाबू हो गए थे कि हमने उनकी डोरियाँ बन बंद कर रखे थे, छोड़ दी, वो दौड़कर निकल गए, हमको पता नहीं होता क्या हुआ था, लेकिन वो तो भाग भाग कर निकल गए। आपको उस वक्त जो सुनामी हमारे यहाँ तमिलनाडु केरल में निकल गई, उसमें बहुत सारे इंसान मरे थे, लेकिन एक भी मरा हुआ जानवर नहीं मिला था, क्योंकि वो सब ऊंचाई तक चले गए थे।
सही बात।
उनकी नेचुरल इंस्टिंक्ट ज़िंदा है, उनकी नेचुरल इंस्टिंक्ट आज भी ज़िंदा है। हम तो एजुकेटेड हो गए, हमको अलर्ट आना चाहिए, सुनामी आ रही है, भागो, ऊंचाई तक दौड़ो, ये किसी ने बताना पड़ता है, क्योंकि हम वेल एजुकेटेड है, हम साइंटिफिक समाज हो गए और हमारी न, तो इसलिए मैं वो इब्न खालदून का वचन आपको याद कि कानून का राज और एक्वायर्ड नॉलेज इंसान को नपुंसक बना देता है, निकामी बना देता है।
हुँ, बिल्कुल <laughs> सही है। दर्शकों आप।